Good evening friends and welcome to my channel. अभी हम देखेंगे क्या सेंटीमेंट्स आज के, कैसे ट्रेडिंग स्ट्रेटजी रहने वाली है। हम सारी चीज़ों को डिटेल में देखते हैं, प्राइस एक्शन बेस पे आपके साथ शेयर करते रहते हैं। तो आप नए हैं तो एक बार लाइक और सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए। मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल लग रहा है अभी, इसने जब मैंने आपके लिए पोस्ट किया था वहाँ से लगभग ये seventy two thousand six sixty three seventy का लेवल इसने लगाया और फिर फर्दर ये नीचे आके सिक्स हंड्रेड पे ट्रेड कर रहा है। अल्टीमेटली भी यहाँ पे एक सपोर्ट लेवल है, वो इंपॉर्टेंट है। जब तक मार्केट सपोर्ट के ऊपर बना रहेगा ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं फेस करने वाली, लेकिन ऑलरेडी ये डेढ़ सौ पॉइंट से ज़्यादा नीचे आ चुका है, तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। डिटेल में हम देखते हैं। साथ में Telegram चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाता है, यहाँ से आप मुझसे जुड़ सकते हैं। इसमें मैं अपने व्यूज़ को पोस्ट करता रहता हूँ। अब फ्रेंड्स हम आ गए हैं चार्ट पे। चार्ट की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पे जो हमने मॉर्निंग में सेंटीमेंट्स देखा था कि मार्केट के लिए ओपनिंग होगी, तो पहला इसके लिए जो रेजिस्टेंस का काम करने वाला है सेवेंटी ऊपर की तरफ सेवेंटी थ्री थाउजेंड का और seventy two three thousand two hundred, ये इसका हाई का काम करने वाला था। लेकिन सेकंड हमने ये भी देखा था कि मार्केट के लिए नीचे के लिए जो सपोर्ट है seventy two thousand two fifty का लेवल और उसके बाद सेवेंटी टू थाउजेंड, ये इंपॉर्टेंट लेवल है इसके लिए। अगर ये छः सौ को लेवल को ब्रेक करता है तो यहाँ तक डेफिनेटली आएगा। तो यहाँ आप देखेंगे इसकी ओपनिंग होती है नीचे की तरफ, दोबारा ये जाता है छः सौ के आसपास घूमता रहता है, उसके बाद में नीचे आता है, ये रिएक्ट किया है और जितना सपोर्ट के पास पावर थी, या डिमांड जोन है या फिर सपोर्ट जोन, आप जो भी समझ में आए, दोनों का मतलब एक ही होता है। जितनी इसके पास पावर थी इसने यहाँ से पुल बैक लेके ऊपर गया है और इसने लगभग डे हाई को टच भी किया है जो आज की ट्रेडिंग रही है। लेकिन यहाँ पे अब इसको जितना ही मार्केट के लिए यहाँ से ऊपर रेजिस्टेंस सपोर्ट था उतना ही इसके लिए रेजिस्टेंस का काम यहाँ पे करने वाला। अब इसके लिए seventy two thousand seven hundred से लेके seventy two thousand eight hundred nine hundred ये जो रेंज इसके लिए बनने वाली है ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट काम करने वाली है दो सौ पॉइंट का लेवल। जब तक ये 200 पॉइंट का लेवल क्रॉस नहीं करता है मार्केट में थोड़ा सा बहुत ज़्यादा ट्रेंड एक्सपेक्टेशन नहीं है। लेकिन ओवरऑल अभी यहाँ की कैंडलस्टिक पैटर्न को देखते हुए अगर इस जो भी करंट कैंडल बन रही है, जो सात बजे की कैंडल है, अगर इसकी क्लोजिंग हो जाती है seventy two thousand six hundred seven hundred के आसपास, तो इसका मतलब है अब फर्दर आपको एक अप मूव देखने को मिल सकता है जो कि आपको सेवेंटी थ्री थाउजेंड के आसपास ले सकता है। लेकिन अगर ये छः सौ के नीचे क्लोज होता है तो इसका मतलब होगा कहीं ना कहीं वीकनेस अभी भी बनी हुई है और हो सकता है आपके लिए एक थोड़ा सा ट्रेंड देखने को मिले रेंज बाउंड मार्केट के लिए। इसके बाद हम डेली टाइम फ्रेम से पहले हम फोर आवर सेटअप में देख लेते हैं। फोर आवर सेटअप में फ्रेंड्स अगर हम देखने की कोशिश करते हैं तो इस कैंडल को अगर आप देखने की कोशिश करें तो इसने लो भी बनाया है और हाई भी बनाया है, तो मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल लग रहा है। लेकिन अल्टीमेटली यहाँ पे थोड़ा सा पॉजिटिवनेस बनी हुई है। अगर इसकी क्लोजिंग 600 के ऊपर होती है तो हम यहाँ पे एज ए पॉजिटिव कंसीडर करेंगे। लेकिन स्टॉप लॉस आप अगर नीचे पे कहीं बाइंग किए होंगे seventy two thousand two hundred या टू फिफ्टी के आसपास, तो थोड़ा सा स्टॉप लॉस आप ट्रेल कर लीजिए, एटलीस्ट कॉस्ट प्राइस पे रख लेते हैं जिससे हमारे लॉस ना हो।
कॉस्ट टू कॉस्ट पे भी अगर मार्केट रिवर्स भी होता है तो हम वहाँ से निकल जाए, क्योंकि ये एक रेजिस्टेंस जोन का काम कर रहा है, जो कि मार्केट की क्लोजिंग भी थी इस लेवल पे और यहीं के आसपास ओपनिंग गया और डे का हाई भी लगाया। तो दो पॉइंट यहाँ पे है, जब तक इसको ये निकालेगा नहीं नेक्स्ट मूव इसमें चांसेस थोड़े से कम बनने वाले हैं। अल्टीमेटली अगर इस कैंडल की बात करते हैं तो थोड़ा हम पॉजिटिव हो गए हैं, 600 के ऊपर क्लोजिंग का एक्सपेक्टेशन है, देखते हैं पाँच दस मिनट में मार्केट की क्लोजिंग होगी, फिर उसमें अगर 600 के ऊपर क्लोज करता है तो फर्दर आपको एक नेक्स्ट मूव देखने को मिलेगा। और ओवरऑल अगर ट्रेडिंग की बात कर लेते हैं डेली टाइम फ्रेम में, तो कैंडलस्टिक पैटर्न को अगर ध्यान में रख के ट्रेडिंग हम करना चाहें तो अभी जो कल की कैंडल है उसके अंदर ही क्लोजिंग हुआ है, ये इंपॉर्टेंट बना हुआ है। तो ओवरऑल सेंटीमेंट्स मार्केट के लिए यही बनने वाले हैं कि ये एक रेजिस्टेंस जोन से रिएक्ट कर रहा है और 600 का लेवल इंपॉर्टेंट है, 600 के ऊपर क्लोज कर देता है, 600 से लेके 800 200 पॉइंट का रेंज है, ये 200 में क्लोज करता है, फर्दर इसके लिए अप मूव हो सकता है ऊपर जाए, लेकिन हम यहाँ पे अपने कॉस्ट प्राइस पे ट्रेल करके आ जाएंगे क्योंकि मार्केट है, एटलीस्ट हम लॉस लेके ना जाएं। जो कल हमने काफ़ी अच्छा ट्रेडिंग बुक किया था, अगर उसको हम आज लॉस कर देते तो मार्केट में बहुत ज़्यादा हम लर्न नहीं कर पाएंगे। एटलीस्ट हम प्रॉफिट ना लेके जाए तो अपने कॉस्ट प्राइस पे भी निकलने के लिए हम अपने आप को ट्रेल करके ले आते हैं। तो देखते हैं फ्रेंड्स, 600 के नीचे क्लोज होता है तो फिर मार्केट के थोड़ा सा निगेटिवनेस बन नहीं रहेगी, और 600 के ऊपर क्लोज करता है तो थोड़ा पॉजिटिव मार्केट के लिए जारी रहेगी। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओवरऑल आज का मार्केट थोड़ा रेंज बाउंड ही लगता हुआ दिखाई पड़ रहा है।